हेलो फ्रेंड्स, welcome है आपका मेरे इस न्यू लेक्चर में। और आज के लेक्चर में हम कवर करेंगे Cytopathology को। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, Cytopathology पैथोलॉजी की एक ऐसी ब्रांच होती है जहाँ पे डिजीज़ सेल्स की स्टडी की जाती है, यानी कि सेल्स की स्टडी करते हैं और अगर उसमें कोई डिजीज़ है तो उसको डायग्नोस किया जाता है। Cytopathology की जो ब्रांच है उसको जियोर्जिस निकोलस पैपानिकोलाउ ने 1928 में डिस्कवर किया था। और ये जो Cytopathology की ब्रांच है वो है ये। फर्स्ट है Exfoliative cytology, सेकंड है Interventional cytology और थर्ड है Imprint cytology. ठीक है, तो सबसे पहले हम कवर करेंगे Exfoliative cytology क्या होता है। देखिए, Exfoliative cytology में क्या होता है कि जो, अ, सेल्स होते हैं वो हमारे बॉडी के सरफेस से शेड होते हैं, यानी कि झड़ते हैं। अब वो नेचुरली भी शेड हो सकते हैं या फिर मैनुअली भी शेड हो सकते हैं। ठीक है, नेचुरली यानी कि अपने आप शेड हो रहे हैं और मैनुअली यानी कि हम किसी ब्रश की हेल्प से स्क्रैप करके सेल्स को निकालते हैं और उसको कलेक्ट करके फिर आगे एग्जामिन करते हैं। तो Exfoliative cytology में क्या होता है कि जो सेल्स हैं बॉडी के सरफेस से सेल्स जो होते हैं वो शेड होते हैं और फिर हम उसको कलेक्ट करके आगे एग्जामिन करते हैं। Exfoliative cytology को आगे फर्दर टू टाइप्स में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट है Spontaneous Exfoliation, जिसको हम Non gynaecological cytology भी बोलते हैं, और सेकंड है Mechanical Exfoliation, जिसको हम Gynaecological cytology भी बोलते हैं। तो इन दोनों, अ, पार्ट्स को हम, अ, अभी आगे, अ, कवर करेंगे। तो फर्स्ट था Exfoliative cytology, सेकंड है Interventional cytology. देखिए, इसमें क्या होता है कि बॉडी में कहीं पे भी अगर पल्पेबल मास है, ठीक है, कोई भी आपको गांठ फील हो रही है, कोई लिम्फ नोड है, तो वहाँ से सैंपल को एस्पिरेट किया जाता है, ठीक है, और एग्जामिन किया जाता है। तो जो Interventional cytology है वो आगे उसको फर्दर टू टाइप्स में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट है FNAC और सेकंड है Sediment cytology. तो फर्स्ट है FNAC यानी कि फाइन निडल एस्पिरेशन Cytology, जिसमें क्या होता है कि अगर बॉडी में कहीं पे भी पल्पेबल मास है, ठीक है, कोई, अ, गांठ हो गई है या फिर कोई लिम्फ नोड है, तो वहाँ पे निडल को इंजेक्ट किया जाता है और उस मास में जो भी, अ, मटेरियल है, जो भी सेल्स हैं, उसको एस्पिरेट करते हैं निडल की हेल्प से और कलेक्ट करके फिर आगे एग्जामिन किया जाता है। सेकेंड जो टाइप है वो है Sediment cytology. इसमें क्या होता है कि बॉडी में कहीं पे भी कोई भी, अ, पल्पेबल मास है या फिर कोई गांठ है तो उसका थोड़ा सा टिश्यू का पार्ट रिमूव कर लिया जाता है, तो वो एक तरीके से बायोप्सी हो गई और फिर उस बायोप्सी को हम फिक्सेटिव में डाल देते हैं। तो इससे क्या होता है कि उस टिश्यू में जितने भी सेल्स हैं वो शेड होने लगते हैं, झड़ने लगते हैं और वो उस फिक्सेटिव में आ जाते हैं।
ठीक है, तो फिर हम क्या करते हैं, उसको सेंट्रीफ्यूज करते हैं, तो जो भी सेल्स हैं वो नीचे बैठ जाते हैं, सेडिमेंट में आ जाते हैं, फिर उसको फिर हम फर्दर एग्जामिन करते हैं, तो इसलिए इसका नाम है Sediment cytology. ओके, तो जो थर्ड ब्रांच है वो है Imprint cytology. इसमें क्या होता है कि हमने कोई भी बायोप्सी या फिर कोई भी टिश्यू का पार्ट जो है रिमूव किया, ठीक है, तो उसको क्या करते हैं हम स्लाइड पे टच कराते हैं, ठीक है, जिससे जितना भी जो भी सेल है उस टिश्यू में वो स्लाइड पे इम्प्रिंट हो जाता है, ठीक है, और फिर उसको फिर हम आगे एग्जामिन करते हैं, तो इसलिए इसको Imprint cytology बोला जाता है। ओके, तो ये है Cytopathology की तीन मेन ब्रांच जिसको जियोर्जस निकोलस पेपानिकोलाउ ने 1928 में डिस्कवर किया था। फिलहाल आज के लेक्चर में हम Exfoliative cytology को डिटेल में कवर करेंगे। ओके, तो Exfoliative cytology क्या होता है कि जिसमें बॉडी के सरफेस से या फिर टिश्यू के सरफेस से सेल्स जो होते हैं वो शेड होते हैं, झड़ते हैं, या तो वो नेचुरली शेड होते हैं या फिर मैनुअली शेड होते हैं। ओके, Exfoliative cytology को फर्दर आगे टू टाइप्स में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट है Spontaneous Exfoliation और सेकंड है Mechanical Exfoliation. देखिए, Spontaneous Exfoliation में क्या होता है कि जो सेल्स होते हैं, जो बॉडी के सरफेस के जो सेल्स होते हैं वो स्पॉन्टेनियसली शेड हो रहे होते हैं, यानी कि अपने आप नेचुरली जो सेल्स हैं वो शेड हो रहे हैं। जैसे कि urine के थ्रू urine पास हो रहा है तो उसमें क्या है, सेल्स प्रेजेंट है। ओके, Sputum में सेल्स प्रेजेंट होते हैं तो वो भी क्या है, अपने आप ही शेड हो रहे हैं। या फिर कोई भी डिस्चार्ज हो रहा है बॉडी में तो वहाँ से भी जो सेल्स हैं वो शेड हो रहे हैं, या फिर अदर body fluids में भी सेल्स जो है वो स्पॉन्टेनियसली निकल रहे होते हैं। ओके, तो ये आता है Spontaneous Exfoliation में, जहाँ पे जो सेल्स होते हैं वो अपने आप ही शेड होते हैं। सेकंड जो है वो है Mechanical Exfoliation, जिसको Gynaecological cytology भी बोलते हैं। इसमें क्या होता है कि जो सेल्स होते हैं वो अपने आप नहीं शेड होते हैं, यहाँ पे हमें ब्रश की हेल्प से स्क्रैप करके सेल्स को आ, निकालना होता है, जैसे कि सर्विस स्क्रैपिंग, ठीक है, जिसमें सर्विक्स में ब्रश से स्क्रैप किया जाता है और सैंपल को निकाला जाता है, ठीक है। या फिर अगर ओरल स्क्रैपिंग भी होती है, माउथ में हम ब्रश को ब्रश की हेल्प से स्क्रैप करके जो भी सेल्स है उसको निकालते हैं, ठीक है। तो Gynaecological cytology में कौन कौन से स्पेसिमेंस आते हैं? Cervix smear, vaginal smear, endocervical smear और एंडोमेट्रियल एस्पिरेशन। ओके, तो सबसे पहले हम कवर करेंगे Spontaneous Exfoliation, जिसको हम Non gynaecological cytology भी बोलते हैं, जिसमें जो स्पेसिमेंस हम यूज़ करते हैं वो है urine, sputum, nipple discharge, BAL fluid और अदर body fluid जैसे कि peritoneal fluid, pericardial fluid, CSF या फिर साइनोवियल फ्लूइड। ओके, एक चीज़ और कि Non gynaecological cytology में क्या होता है कि जो भी फ्लूइड है उसमें सेल्स प्रेजेंट होते हैं।
और उन्हीं सेल्स को आगे Cytology में एग्जामिन किया जाता है। तो ये जो body fluids होते हैं इनको हमें एक क्लीन ड्राई कंटेनर में कलेक्ट करना होता है और जितना जल्दी हो सके लैब तक इसको पहुंचाना होता है। बट अगर इन केस अगर हम लैब तक नहीं पहुंचा पा रहे हैं, फ्लूइड को डिले हो जाता है, तो इसको हमें फोर डिग्री सेल्सियस पे रेफ्रिजरेटर में स्टोर करके रखना चाहिए। ओके, इसके बाद जैसे ही body fluid आता है लैब में तो कुछ चीज़ें हैं जो हमें नोट करनी चाहिए, जैसे कि उसका वॉल्यूम कितना है, कलर कैसा है, अपीयरेंस कैसी है, और या फिर कोई भी एबनॉर्मल फिजिकल अपीयरेंस है तो वो हमें नोट करना चाहिए। तो कौन-कौन से स्पेसिमेंट्स हैं? सबसे पहले है Sputum. ठीक है, Sputum जो होता है वो किसी भी रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट डिसऑर्डर के स्टडी के लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होता है। ठीक है, अगर किसी भी पल्मोनरी इन्फ्लामेशन की कंडीशन है उसको डायग्नोस करने के लिए Sputum का सैंपल बेस्ट होता है। अगर लंग्स में कोई भी फंगल इन्फेक्शन है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, या फिर वायरल इन्फेक्शन है, या फिर पैरासिटिक इन्फेक्शन है, तो उसको डायग्नोस करने के लिए हेल्पफुल होता है। Sputum का जो सैंपल है वो मॉर्निंग में ही कलेक्ट करना चाहिए और एकदम डीप कफ होना चाहिए, और इसका जो सैंपल है Sputum का उसको हमें बायोसेफ्टी कैबिनेट में ही प्रोसेस करना चाहिए। सेकेंड जो स्पेसिमेन है वो है urine. Urine जो है किसी भी यूरिनरी ट्रैक्ट में मैलिग्नेंसी या फिर ब्लैडर के इन्फेक्शन को डायग्नोस करने के लिए urine का यूज़ किया जाता है। लेकिन याद रहे, कभी भी हमें urine का सैंपल जो है मॉर्निंग में नहीं कलेक्ट करना, जो फर्स्ट urine का सैंपल होता है वो कलेक्ट नहीं करना, क्योंकि उसमें डीजनरेटेड सेल्स प्रेजेंट होते हैं। ओके, जिससे स्टडी में प्रॉब्लम आती है। तो हमें क्या करना है, जो फर्स्ट urine का सैंपल है मॉर्निंग का उसको डिस्कार्ड करना है। उसके बाद काफ़ी सारा फ्लूइड इनटेक करना है, उसके बाद जो urine आ रहा है उसको कलेक्ट करना होता है। थर्ड स्पेसिमेन है BAL fluid. इसको ब्रोंकियल एल्वियोलर लवाज भी कहा जाता है। इसमें क्या होता है कि एक थिन ट्यूब जैसी इंस्ट्रूमेंट होती है जिसको नोज़ या फिर माउथ के थ्रू इंसर्ट किया जाता है लंग्स में, और जो भी फ्लूइड है उसको कलेक्ट किया जाता है और एग्जामिन किया जाता है। इसको मेनली लंग्स इन्फेक्शन के डायग्नोसिस के लिए यूज़ किया जाता है। फोर्थ जो स्पेसिमेन है वो है Nipple discharge. Nipple discharge को कलेक्ट करने का जो बेस्ट मेथड है वो क्या है, सबसे पहले तो हमें उस एरिया को क्लीन करना है ब्रेस्ट को, और हमें चारों तरफ से एक प्रेशर अप्लाई करना है, और जो भी मटेरियल डिस्चार्ज हो रहा है उसको एक क्लीन स्टेराइल कंटेनर में कलेक्ट करना है। इसके अलावा अदर body fluids भी आते हैं, जैसे कि peritoneal fluid, pleural fluid, pericardial fluid, CSF और साइनोवियल फ्लूइड। ये भी Non gynaecological cytology में आते हैं और इनको भी कलेक्ट करके एग्जामिन किया जाता है।
सेकेंड जो पार्ट है वो है Mechanical Exfoliation, जिसको गायनेकोलॉजी Cytology भी बोलते हैं। देखिए, जो गायनेकोलॉजी Cytology होता है ये एक ऐसी फील्ड होती है जहाँ पे फीमेल्स के जेनिटल ट्रैक्ट के डिसऑर्डर्स को इन्वेस्टिगेट किया जाता है। ठीक है, उनके सर्विक्स के जो भी कैंसरस या फिर जो प्री कैंसरस लीजन्स है उनको डायग्नोस किया जाता है और हार्मोनल एक्टिविटी को भी नोटिस किया जाता है। और अगर कोई वेजाइनल इन्फेक्शन है या फिर कोई भी इन्फ्लामेटरी कंडीशन है तो उसको भी आइडेंटिफाई किया जाता है। Gynaecological cytology में जो स्पेसिमेंस आते हैं वो है cervical smear, vaginal smear, endocervical smear और एंडोमेट्रियल एस्पिरेशन। देखिए होता क्या है, जो भी स्मेयर है हम उसको कैसे प्रिपेयर करेंगे। सैम्पल प्रिपरेशन और सैम्पल कलेक्शन के लिए हम मोस्ट कॉमनली सर्विक्स ब्रश या फिर साइटो ब्रश का यूज़ करते हैं। कैसे करते हैं, जो भी हमारा जो ब्रश है उसको हमें क्या करना है, सर्विक्स या फिर वजाइना में इंसर्ट करना है और थ्री सिक्सटी डिग्री पे हमें four to five times rotate करना है उस ब्रश को, ताकि जो भी सेल्स हैं वो स्क्रैप हो सके और वो जो सेल्स हैं वो उस ब्रश में आ सके। और फिर हम उस ब्रश को निकालेंगे और एक प्री लेबल्ड स्लाइड में हम उस सेल्स को स्प्रेड करेंगे। इसके बाद नेक्स्ट एंडोमेट्रियल एस्पिरेशन के लिए क्या करते हैं, देखिए जो एंडोमेट्रियल होता है वो इनर लेयर होता है यूट्रस का, तो इसके लिए एक कैनुला को इंसर्ट किया जाता है और जो भी सेलुलर मटेरियल है उसको एस्पिरेट किया जाता है एक सिरिंज की हेल्प से। ओके, और एक प्री लेबल्ड स्लाइड में फिर एक स्मेयर प्रिपेयर की जाती है और उसको इमीडिएटली फिक्स्ड किया जाता है। देखिए एक चीज़ और, जो भी साइटोलॉजिकल स्पेसिमेंस होते हैं वो बहुत जल्दी डिकम्पोज होना शुरू हो जाते हैं बैक्टीरिया की वजह से, जिसकी वजह से उनकी जो सेलुलर डिटेल्स हैं वो डिस्ट्रॉय हो सकती हैं। तो इस चीज़ को प्रिवेंट करने के लिए जो भी हमारे साइटोलॉजिकल स्पेसिमेंस होते हैं, जो भी स्मेयर्स होती हैं, उनको हम 95% इथेनॉल में फिक्स करते हैं। इसके अलावा कार्नॉइस फ्लूइड का भी यूज़ किया जाता है, लेकिन मोस्ट कॉमनली 95% इथेनॉल का यूज़ किया जाता है। फिक्सेशन का जो टाइम है वो मिनिमम 15 मिनट से लेके मैक्सिमम 7 डेज़ तक कर सकते हैं। स्लाइड को फिक्स करने के बाद स्लाइड की की जाती है स्टेनिंग। अगर सिर्फ एक ही स्लाइड रिसीव हुई है तो उसकी हम PAP स्टेनिंग करते हैं, लेकिन अगर मल्टीपल स्लाइड्स रिसीव हुई होती हैं तो फिर Romanowsky stain भी की जाती है। तो आज के लेक्चर में हमने Cytopathology को डिटेल में कवर किया। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियोस को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.